सूप्रबाद, आज की आजुने की वक में हमारा जीवन काफी हद तक कम्प्यूटर बन दिभर है कम्प्यूटर की बीना जीवन के बारे में सोचना लगब असंबब सा लगता है इसलिए हमें कम्प्यूटर को इंटेलिजेंट बनाना बहुत जरूरी है ताकि हमारे जीवन आसान हो सके क्या कभी अपने आजिवन के बारे में सुना है इसे हिंदी में जित्तिम बुद्धि मंत्ता कह सकते हैं मनिश्य ने अपनी बुद्धि मंत्ता से नई टक्मिक की द्वारा अपने जैसे बुद्धिमान कम्प्यूटर बना लिये हैं हम अपने स्मार्ट फोन में ही डेर सारे एप्लिकेशन की रूप में आर्टिफिशन इंटेलिजेंस को उप्यों करते हैं आर्टिफिशन इंटेलिजेंस का इस शानला उधारन स्मार्ट स्पीकर है जैसे की एमेज़न इको, अलेक्सा या गूगल यह उप्करान हमारी अवास सुनकर और उसे समझ कर उसका उतर दे रहे हैं यह हमारे मनभथ पसंद गाने भी बजारे हैं यह हमारे घर की बत्तियां और आपमान को नियंदिट करने मदद कर रहे हैं लेकिन आटिफिशेंट एजेंट सिर्फ आगशाप उपकर में आने के बारे में नहीं हैं यह हर शेत्र में बड़ी-बड़ी समस्याओं का हल करने में मदद कर रहे हैं सवस्त सेवा के शेत्र में एएड का वेपक उप्यों किया जा रहा है नई दवाओं और उप्चारों को विक्सित करना और गंबीर मिमार्य को निन्द में सायक सिद्ध करना इसी के साथ इसाथ अनाई शेत्र जैसे क्रिशी और प्राग्रेत आपदाओं का पहले से ही अंदाज लगा लेना इस तेजी के साथ बदलती दन्या के साथ आप और हम चल सके और डरे बिना उसका इस्तमाल करना शुरू को है और अपना उसे दोर बनाए ता कि वह अपने इंटेलिजेंस के साथ एक बहतर दूनिया बनाए आखे में तो सच यही है मशीन जित्री भी स्माट हो चाहे लेगे एक सीमा की बद मनुश्य के हाथ श्रेप की जरूरत जरूर होगी देकि वह यह अभी कहते हैं मशीनों के आने से बड़ा नुकसान मनुश्य को ही होगा क्योंकि उनका कम मशीनों से लिया जाएगा जो मानों सब्भेता के लिए हानी कारण हो सकते हैं ऐसे में उनका इस्तमाल करने से पहले लाव और हानी को संद्रेट करने की आवशत्ता होगी धन्यवाद